Hello friends, welcome to our channel. आज का हमारा टॉपिक है Account assistant का सिलेबस। Account assistant का जो रिटन टेस्ट होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा पंचायत अकाउंट्स के लिए। तो इसमें जो टॉपिक्स हैं, general knowledge with special reference to J and K, mathematics, statistics, general economics, knowledge of computer applications, accountancy and book keeping, science. तो जो जनरल नॉलेज है वो थर्टी मार्क्स की आएगी, मैथ टेन मार्क्स का आएगा, जनरल इकोनॉमिक्स टेन मार्क्स की आएगी, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस ये थर्टी मार्क्स का पोर्शन है, और accountancy and book keeping ये थर्टी मार्क्स का पोर्शन है, और साइंस टेन मार्क की है। टोटल जो हमारा मिला के बन रहा है वन ट्वेंटी बनेगा, टू आवर का हमारा पेपर होगा। तो इतना तो इस सब जानते हैं इसके बारे में। तो आज हम स्टार्ट करेंगे। तो आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है accountancy and book keeping. तो आज हम पढ़ेंगे Accountancy और Book keeping के रिलेटेड। तो ये उसका सिलेबस है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसमें एक टॉपिक ये है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम, और ये टॉपिक्स हैं। तो इसमें से हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं टॉपिक फर्स्ट से, introduction to financial accounting and its term. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं accountancy, introduction to accounting. Accounting is a systematic process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing and interpreting and communicating of business financial transactions. तो accounting जो है वो एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है। Accounting हम यूज़ करते हैं अपने बिजनेस में। तो accounting is related to business. तो accounting एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है आइडेंटिफाइंग का, मेजरिंग का, रिकॉर्डिंग का। सबसे पहले इसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं, मेज़र, फिर उसके बाद मेज़र करते हैं, फिर उसके बाद रिकॉर्ड करते हैं जो भी डाटा, जो भी ट्रांजैक्शन हमारे पास होगी, फिर उसको क्लासीफाई करेंगे। उसके बाद हम कुछ उसको समराइज़ करते हैं ईयर के एंड में या मंथ के एंड में, तो हम उसको समराइज़ करते हैं। फिर उसके बाद हम उसको एनालाइज करेंगे, फिर उसको इंटरप्रेट करेंगे कि हमें लॉस क्यों हुआ है, जहाँ हमें गेन जो हुआ है वो कैसे हुआ है, जो हम जो हमें लॉस हो रहा है उससे जहाँ अपनी प्रॉफिट को कैसे बढ़ाना है, तो उसके बारे में, तो इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद communicating of business financial transaction. तो एक बिजनेस में जितनी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होती हैं उसको आइडेंटिफाई करना, मेज़र करना, रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना, ये सब करना, तो उसको हम बोलते हैं accounting.
तो सबसे पहले जो accounting में होता है वो है आइडेंटिफाइंग। आइडेंटिफाइंग तो आइडेंटिफाइंग होता है Accountancy में कि हमें आइडेंटिफाई करना है कि whether it is business transaction और it it is a non business transaction. तो हमें ये इसको आइडेंटिफाई करना होता है सबसे पहले कि ये बिजनेस ट्रांजैक्शन है कि नॉन बिजनेस ट्रांजैक्शन है। तो राम ने गुड परचेस्ड किए, तो राम लगा लो कोई बिजनेसमैन है राम, तो उसने गुड्स परचेस्ड किए हैं अपने बिजनेस के लिए, और Ram donates his own money. तो राम राम ने एक तो बिजनेस के लिए गुड्स परचेस्ड किए और दूसरा राम ने डोनेट किए हैं अपनी मनी। तो उस उस हम आइडेंटिफाई करेंगे कि इसमें से कौन सी बिजनेस ट्रांजैक्शन है और कौन सी नहीं है। तो जो गुड्स उसने परचेज किए वो बिजनेस में उसको काम आएंगे, तो वो होगी बिजनेस ट्रांजैक्शन जो बिजनेस के रिलेटेड है। जो राम के पर्सनल रिलेट रिलेटेड है हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। जो राम ने बिजनेस स्टार्ट किया हमें उससे लेना देना है कि राम ने बिजनेस क्या बिजनेस स्टार्ट किया है और वो उसमें क्या क्या खरीद रहा है, क्या बेच रहा है, हमें उस पर उस पर फोकस करना है। तो वो होगी हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शन। और राम ने जो पैसे डोनेट किए हैं तो वो होगी नॉन बिजनेस ट्रांजैक्शन। तो आगे चलते हैं, सेकंड जो इसमें है वो है मेजरिंग। तो accounting में दूसरा जो स्टेप होता है वो होता है मेजरिंग। तो अब अब हमने आइडेंटिफाई कर लिया है कि कौन सी बिजनेस ट्रांजैक्शन है, कौन सी बिजनेस ट्रांजैक्शन नहीं है। उसके बाद हम मेज़र करेंगे कि वैल्यू कितनी है। मेज़र हम करेंगे in terms of money, not quantity. तो क्वांटिटी की टर्म में हम उसको मेज़र नहीं करेंगे, हम उसको मेज़र करेंगे कि in terms of money. For example, जैसे राम ने गुड परचेज किए, उसने कितने गुड्स परचेज किए, हम वो वो ट्रांजैक्शन वो रिकॉर्ड नहीं करेंगे। हम रिकॉर्ड करेंगे कि उसने कितने पैसों से वो गुड्स खरीदे, जहाँ उस गुड्स की जो उसने खरीदे उसकी कितनी वैल्यू थी, हम वो वैल्यू रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद आता है रिकॉर्ड, रिकॉर्डिंग। तो रिकॉर्डिंग होता है कि जितनी भी एक बिज़नेस में हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, डेली जितनी भी हम बिज़नेस में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, सेल्स हो रही है, परचेस हो रही है, हमारे एक्सपेंसेस हैं, हमारे इनकम है, तो उस हमको हम एक बुक में रिकॉर्ड करेंगे जिसको हम जर्नल बोलते हैं। तो इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप है इसका क्लासीफाइंग। तो क्लासीफाइंग होता है कि जो हमने जर्नल बनाया है इसमें हमने सेल्स, परचेज, एक्सपेंसेस, इनकम, ये सब सारी ट्रांजैक्शंस लिखी हैं। तो हमें पढ़ने में कंफ्यूजन होती है जब हम कभी एंड में देखेंगे, जब बाद में देखेंगे कि हमारी सेल्स कितनी हुई है, या हमारी परचेज कितनी हुई है।
तो हमें बाद में डिफ़िकल्टी होगी। तो उसके लिए हम इसको क्लासीफाई कर लेंगे। सेल्स की अलग बना लेंगे, परचेज़ की अलग बना लेंगे, एक्सपेंसेस की एक अलग बना लेंगे और इनकम्स की एक अलग बना लेंगे। अलग अलग जितनी सेल्स हुई हैं वो सब एक में लिखेंगे सेल्स में, और जितने भी हमारे हुए हैं परचेस हुए हैं भी हम परचेस में लिखेंगे, और जितने भी हमारे एक्सपेंसेस और इनकम्स हुई हैं वो अलग अलग लिखेंगे सबको। उसके बाद हमारा आता है समराइजिंग। उसके बाद हमारा आता है समराइजिंग। तो नेक्स्ट स्टेप है क्लासीफाइंग के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है समराइजिंग। समराइजिंग का मीन्स है कि टोटल। तो जब हम टोटल करते हैं लास्ट में समरी निकालते हैं। जैसे समरी का मतलब होता है कि लास्ट में जब पूरा लिख दिया है उसके बाद हम टोटल करते हैं, जैसे उसकी समरी निकालते हैं कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। एक हाँ, एक ईयर के बाद या एक मंथ के बाद हम आफ्टर ए पीरियड टोटल करेंगे तो कितना हुआ, हमें कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, कितनी हमारी सेल्स हुई, कितने हम हमारी इनकम हुई, कितना हमारा टर्नओवर है, वगैरह वगैरह। तो उसके बाद आता है एनालाइजिंग। तो उसके बाद हम समरी निकालने के बाद हम उसको करेंगे एनालाइज। एनालाइज करने का मोटिव है कि एनालाइज का मतलब है कि हम उसको एनालाइज करेंगे कि उसमें हमें प्रॉफिट हो रहा है बिजनेस में जहाँ हमें बिजनेस में लॉस हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद इंटरप्रेट। इंटरप्रेट का मतलब है कि हम देखेंगे कि हमें प्रॉफिट जो हो रहा है वो कैसे हो रहा है, लॉस हो रहा है अगर तो वो क्या क्यों लॉस हो रहा है, तो अगर जो हमारा प्रॉफिट है अगर वो कम है तो उसको बढ़ाने के लिए हम क्या करें। उसके बाद आता है कम्युनिकेटिंग। कम्युनिकेटिंग टू टाइप्स के होता है कि इंटरनल और एक एक्सटर्नल। इंटरनल का मतलब है कि हम अपने एम्प्लॉयज़, कम्युनिकेटिंग का मतलब है कि बताना जो हमारा, जो भी हमें प्रॉफिट हुआ है, जो भी हमें लॉस हुआ है उसके बारे में बताना। तो हम इंटरनल हो गया कि एम्प्लॉयज़, अपने एम्प्लॉयज़ को हम बताएंगे कि हमारी कंपनी अर्न कर रही है, जो प्रॉफिट अर्न कर रही है, जहाँ हमें लॉस हुआ है, जो भी है। तो उसके बाद आता है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल में लोन, जो बैंकर्स हैं, जो टैक्स अथॉरिटीज़ हैं, जो बैंकर्स हमें लोन देते हैं, उनको भी हमें बताना पड़ता है कि हमारी कंपनी इतना अर्न कर रही है, इतना प्रॉफिट अर्न कर रही है, तो फिर वो उसी हिसाब से हमें आप, हमारी कंपनी को या हमारी फर्म को लोन देंगे। और टैक्स अथॉरिटीज़ जो हमारे टैक्स मतलब हमारा प्रॉफिट है उस पर टैक्स लगता है, जो वो टैक्स अथॉरिटीज़ भी, टैक्स अथॉरिटीज़ को भी हमें बताना पड़ता है कि हमारा प्रॉफिट इतना हुआ है तो आपका टैक्स कितना बनता है, आप ले लो ये वगैरह वगैरह। तो थैंक्स फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। कल हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो join our channel study with me. Thank you.